Hello everyone, we are reading the chapter number 3 of history for class 9th, Nazism and the Rise of Hitler. और अभी तक हम देख चुके हैं इसमें कि हिटलर कौन था, किस तरह से उसने नाज़ी पार्टी को जो है बनाया और नाज़ी पार्टी को कैस किस तरह से राइज़ किया और उसके बाद कैसे वो अलग अलग देशों को कैप्चर करने लगा, इन्वेड करने लगा। और हम पढ़ रहे हैं अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में कि किस तरह से सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ। उसके बाद जो है हमने रीड किया कि सोवियत यूनियन के साथ जो है जर्मनी ने युद्ध स्टार्ट कर दिया और उसके बाद सोवियत यूनियन की जो आर्मी है, सोवियत रेड आर्मी, उसने क्रशिंग करनी शुरू कर दी, ह्यूमिलेट करना शुरू कर दिया जर्मनी को और काफ़ी बड़ा हिस्सा ईस्टर्न यूरोप का उसके पास रहा हाफ सेंचुरी तक, यानी पचास सालों तक लगभग बहुत बड़ा हिस्सा जो है उसने कैप्चर कर लिया था। सोवियत यूनियन जब तक अलग ही नहीं हुई तब तक वो हिस्सा जो है सोवियत देशों के पास रहा। उसके बाद है meanwhile the U U S A had resisted involvement in the war. अब यूएसए जो है उसने सेकेंड वर्ल्ड वॉर से बचे रहने की बहुत कोशिश की। It was unwill unwilling to once again face the all the economic problem that that the First World War had caused. First World War के बाद अमेरिका को बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आई थी, इकोनॉमिक डिप्रेशन से गुजरना पड़ा था। तो इस वर्ल्ड वॉर में अमेरिका अपने आप को अलग रखना चाहता था, बट वो ज़्यादा समय तक अलग नहीं रख पाया। First World War had caused, but it could not stay out of the war for long. Japan was expanding its power in the east. It had occupied French Indochina and was planning attack on US naval base in Pacific. Japan जो है वो लगातार अपनी पावर जो है वो ईस्ट की तरफ बढ़ा रहा था और उसने काफ़ी देशों पर आक्रमण किए थे, इंडो चाइना बॉर्डर पर आक्रमण किए थे। उसके बाद वो प्लान कर रहा था कि यूएस का जो नेवल बेस है उस पर हमले की तैयारी कर रहा था Japan. When Japan extended its support to Hitler, it bomb the US base at Pearl Harbor. तो जापान ने अपना जो सपोर्ट जो है हिटलर को दिखाया और यूएस के बेस पर उसने बॉम्ब गिराए। उसके बाद यूएस की एंट्री हुई। US entered the Second World War. जब उसके बेस पे बॉम्ब गिराए गए अमेरिका के, तो अमेरिका चुप नहीं रह पाया और उसको एंटर करना पड़ा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। This war ended in May ninety five May nineteen forty five, the Hitler's defeat and the US dropping the atom bomb on Hiroshima in Japan. जब ये वॉर एंड कब हुआ? इन 1945 में हिटलर की हार के साथ सेकेंड वर्ल्ड वॉर का खात्मा हुआ और यूएस ने बम गिराए थे हिरोशिमा में, जापान में, और जिसका उसको बहुत बुरा रिज़ल्ट फेस करना पड़ा था। From this brief account what happened in second world war, तो ये एक संक्षेप में आपको बताया हुआ है कि क्या क्या हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। We now return to Helmut and his father story, a story of a Nazi criminality during the war. तो हम जो है दोबारा से एक बार याद करते हैं उसकी स्टोरी को, हेलमत की और उसके फादर की, जो कि ये दिखाती है कि नाजी कितने क्रिमिनल माइंड थे वॉर के समय। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा the Nazi world world view, कि किस तरह के विचारधारा रखते थे, दुनिया को किस तरह की नज़रों से देखते थे नाजी, वो हम इस पार्ट में रीड करेंगे। तो let's read. The crime that Nazis committed was linked to a system of belief and a set of practices. तो ये जितने भी नाजीज जो थे वो जितने क्राइम कमिट करते थे उनको हम जोड़ सकते हैं नाजी विचारधारा से, यानी उनकी जो विचारधारा थी, उनकी जो आइडियोलॉजी थी, वही इन्हें ये सिखाती थी कि इन्हें इस तरह का बिहेव करना है या इन्हें इस तरह की क्रिमिनल मेंटेलिटी जो है फॉलो करनी है। Nazi ideology was synonymous with Hitler's world view. और ये नाजी आइडियोलॉजी आई कहाँ से थी? ये हिटलर के विचार थे जिन पर पूरी पार्टी और पूरे नाजी लोग चल रहे थे। According to this there was no equality between people but only a racial hierarchy. तो हिटलर के अनुसार या नाजी पार्टी के अनुसार मैं बोलूँगी कि संसार में कोई भी इक्वालिटी नहीं है, कि हम किसी भी ह्यूमन को इक्वल नहीं रख सकते। क्यों? बल्कि यहाँ पर क्या है, रेशियल हायरार्की, यानी सब में नस्ल भेद है, कोई किसी नस्ल का है, कोई किसी नस्ल का है, कोई काला है, कोई गोरा है, किसी की आंखें ब्लू हैं, किसी की ग्रीन है, किसी के बाल कैसे हैं, तो उसके बेस पर उनको नस्लों में डिवाइड किया गया है। और हिटलर का मानना था कि ह्यूमन इक्वल नहीं है। In the view blonde blue-eyed uh, Nordic German Aryans were at the top, with Jews were uh, located at the lowest rung. तो उसका मानना ये था कि एक जाति ऐसी है जो सबसे ऊपर है और एक जाति ऐसी है जो सबसे नीचे है। सबसे ऊपर उसने लिखा रखा था जर्मन्स को, नो डाउट जर्मन आर्यंस को रखा था, नॉर्डिक जर्मन आर्यंस को सबसे ऊपर लेवल पे रखा था और ज्यूज़ को सबसे निचले लेवल पर रखा था Nazism ने। They came to be regarded as the anti race and arch enemy of Aryans. तो ज्यूज़ को सबसे ज़्यादा नफ़रत की जाती थी नाजी पार्टी के द्वारा या नाजी लोगों के द्वारा, क्योंकि वो उनको एंटी रेस मानते थे। वो कहते थे कि ये किसी रेस का हिस्सा ही नहीं है, ये हमारे दुश्मन है। They came to be regarded as anti race and the anti arch enemy of Aryans. All of other coloured people were placed in between. अब एक तो सबसे ऊपर वाले भी हमें पता चल गए कि वो जर्मन्स थे और नीचे वाले ज्यूज़ थे। अब इनके बीच में भी कुछ और रंगों के लोग आते थे और कैरेक्टरिस्टिक्स के लोग जो है रखे जाते थे। All other coloured people were placed in between depending upon their external features. उनके बाहरी दिखने वाले फीचर्स के हिसाब से उन्हें रखा हुआ था। किसी के बालों का कलर ब्राउन था तो किसी के बालों का कलर ब्लैक था, वैसे स्किन का कलर भी डिफरेंट था। तो जिन एक कम्युनिटी के लोगों का स्किन का कलर एक जैसा था उसको अलग अलग लेवल्स पे कैटेगराइज किया हुआ था। Hitler's racism borrowed from the thinkers like Charles Darwin and Herbert Spencers. ये जो हिटलर का ये जो रेसिज्म है ये कहाँ से आया? इसने बुक्स पढ़ी थी चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर्स की। उन ये थिंकर्स थे, विचारक थे, अपने विचार रखते थे और इन्हीं की बुक से इंस्पायर होकर हिटलर ने ये रेसिज्म की पॉलिसी अपनाई थी। और डार्विन ने कहा क्या था? Darwin was a natural scientist. Darwin क्या था? एक नेचुरल साइंटिस्ट था, यानी प्राकृतिक चीज़ों का scientist. Who tried to explain the creation of plants and animals. Mainly plants और एनिमल्स के बारे में बात किया करता था through the concept of evolution and natural selection. और प्लांट्स और एनिमल्स को उसने कैटेगराइज किया था। उसने कहा था कि प्लांट्स और एनिमल जो हैं अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से अलग अलग हैं, वो इक्वल नहीं हैं। लेकिन उसने ह्यूमन के बारे में कभी ऐसे नहीं कहा कि ह्यूमन सारे अलग अलग हैं या उनमें इनइक्वालिटी है या कुछ ऐसा आ, जो है डार्विन ने नहीं बोला। तो Herbert Spencer's later added the idea of survival of the fittest. उसके बाद हर्बर्ट स्पेंसर ने एक आइडिया दिया और उन्होंने कहा कि जो सबसे फिट होगा वही सर्वाइव करेगा, जो सबसे फिट जाति होगी वही सर्वाइव करेगी, यानी जो माहौल के हिसाब से अपने आप को ढाल लेगा वही सर्वाइव करेगा। तो Herbert Spencer's later added the idea of survival of the fittest. According to this idea only those species survived on earth that could adapt themselves to changing climate conditions. Uh, we should bear in mind that Darwin, Darwin never advocated human intervention in what he thought was purely natural process of selection. तो डार्विन ने कभी भी ह्यूमन का जिक्र नहीं किया था अपनी इस बात में। उसने हमेशा प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में ही कहा, लेकिन हिटलर ने उसको अलग तरीके से लिया। However his idea was used by racist thinker, लेकिन कई थिंकर्स के द्वारा उसका ये आइडिया ले लिया गया, and politician to justify the imperial rule over the conquered people. अपना रूल जस्टिफाई करने के लिए कि हम जो है वो सबसे प्योर, सबसे अच्छी जाति हैं तो हमें ही रूल करने का अधिकार है। तो ये दिखाने के लिए, अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए थिंकर्स ने उनकी ये बात जो है अपने अपने विचारों में लिखी। The Nazi arguments was simple and strongest race would survive and weak ones would perish. तो नाजी का आर्ग्यूमेंट ये था कि जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रेस है, यानी हम आर्यंस, वो सर्वाइव करेंगे और जो सबसे वीकेस्ट है वो वैनिश हो जाएगी, वो समाज से गायब हो जाएगी। The Aryan race was the finest and it had to remain its purity, become stronger and dominate the world. उनके अकॉर्डिंग जो आर्यन की जो रेस है वो कैसी है, प्योर है वो, उसको उनको अपनी प्योरिटी बनाए रखनी है, स्ट्रॉन्ग बनना है और इस पूरे संसार को डोमिनेट करना है। The other aspect of Hitler's ideology related to the geopolitical concept of Lebensraum और लिविंग स्पेस। जो दूसरी एक एक तो ये आइडियोलॉजी थी कि सबको अलग अलग बनाया है, इक्वालिटी नहीं है, रेसिज्म है, एक जाति ऊपर है और एक जाति सबसे नीच निचली कहलाई जाएगी ज्यूज़ की। तो एक और उनकी विचारधारा थी और <clears throat> उसमें हिटलर ने ये कहा है कि हमें अपना लिविंग स्पेस बढ़ाना है। Means he believe the new territories had to be acquired for settlement, यानी हमें नई से नई टेरिटरीज़ को ऑक्यूपाई करना पड़ेगा और सेटलमेंट्स को बढ़ाना होगा, यानी हमें कुल मिला के जर्मनी का एरिया इंक्रीज़ करना होगा, ऐसा मानना था हिटलर का। This would enhance the area of mother country while enabling the settlers on a new land to retain an intimate link with the place of their origin. Means to say कि उसने कोशिश की कि जहाँ जहाँ जर्मन लोग रह रहे थे उन्होंने एरिया को कैप्चर करके उनको एहसास दिलाया जाए कि आपकी मदर जो है वो जर्मन है और जर्मनी ही आ, उनकी जन्मभूमि है। It would also enhance the material resources and power of German nation. और ऐसा भी मानना था कि अगर हम अप, जर्मनी की पावर को हिटलर बढ़ाता है तो जिन जिन एरिया को कैप्चर करेगा नो डाउट वहाँ के रिसोर्सेज भी उसके हो जाएँगे और रिसोर्सेज में और मिनरल्स में रिच हो जाएगा Germany. Hitler intended to extended, uh, extend German boundaries by moving eastward and concentrate all Germans geo geographically uh, in one place. Poland became the laboratory for his experimentation. तो इस तरह से ये दिमाग में रखते हुए उसने मूव किया ईस्ट की तरफ और काफ़ी सारे प्लेसेस को अपने राज्य में मिला लिया। तो ये था हमारा टॉपिक कि नाजी आइडियोलॉजी क्या थी या किस तरह से वो संसार को देखने का नज़रिया क्या था उनका, ये हमने रीड किया इस पार्ट में। तो नेक्स्ट जो पार्ट है वो है topic number 3.1 establishment of the racial state. Next video में हम ज़रूर कर, कवर करेंगे। Till then bye.